नमस्कार दोस्तो यूपेस की मास्टर में आपका स्वागत है इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे रास्ट्यांदुलन के संखनाद पर और मूल चर्चा कभी से रहेगा कांग्रेस की अस्थापना सम्मंध ही तक थे मित्रो मेरा नाम है मनोस तोसियान और आप मुझे फॉलो कर सकते हैं फेस्बुक इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी जिसके लिंक डिस्किप्शन बॉक्स में दिये हुए हैं चलिए शुरू करते हैं आज का ठोपिक मित्रो देखे सबसे पहले प्रस्ण उठता है कि राश्टी अंदुलन क्या है राश्टी अंदुलन से तात्पर है ऐसे अंदुलन जो राश्ट के लिए किये गए हैं अत्वा ऐसे आंदुलन जिनका मूल भाव राश्टवाद से प्रेरित रहा है अब दूसरा प्रस्ण उठता है कि राश्टी अंदुलन की शुरुवात कहां से माने चुकि जो कुछ सुदेशी या हिंदुत राश्टवादी इतियास्कार है लेखक है विद्वान है उन्होंने अठारा सो सतावन के संग्राम को प्रथम सोतनता संग्राम कहां है जैसे विदी सावर कर तो इसलिए ये प्रस्ण उठना लाजमी भी है देखे यदि अठारा सो सतावन के सोतनता संग्राम पर गोर से द्रिश्टिपात किया जाए तो यह महसूस होता है कि इसमें कोई राश्ट की विचारधार नहीं थी यह चेत्री हित के लिए लड़ा गया था यदि मुगल बादुर्शा जफर लड़ रहे थे तो वह अपनी बादसाहत के लिए लड़ रहे थे जहासी की रानी लड़ रही थी तो वह अपनी अस्मिता के लिए लड़ रही थी अपनी जहासी के लिए लड़ रही थी नाना साहब तात्या टोपे या अन्य नेता लड़ रहे थे सब के अपने अपने व्यक्तिगत हिट थे राष्ट की कोई भावना नहीं था राष्ट के लिए कोई हिट महतो नहीं रख रहा था अर्थात हम ये कह सकते हैं कि 1857 का विद्रोह वहां एक राष्टे विद्रोह या राष्टी आंदोलन की सुरुवात नहोकर प्रमप्रागत विरोध की एक आखरी चोड़ था वो प्रमप्रागत विरोध क्या थे इससे पूरु भी अनेक विद्रोह होते रहे थे जन्जातियों में किसानों में वो भी अपने छेत्र हिद के लिए होते थे तो अब ये प्रसन उठता है कि वास्तों में हम इसकी सुरुवात कहां से माने अब मोडन नेसलिज्म के अगर हम बात करें तो हम इसकी सुरुवात 1867 के आसपास से मान सकते हैं जब राश्यस्तर के छोटे-छोटे संगठन अस्तित्त में आ गए थे जैसे पूना सारजिनिक सभा मद्रास महाजिन सभा और 1876 में इंडियन एसोसियेशन इसके विशय में ऐसा कहा जाता है इंडियन एसोसियेशन के जिसके अस्थापना की थी आनंद मोहन बोस ने सुरुनात मनर जी ने कलकत्ता में 1876 में कि यदि कांगरेश की अस्थापना नहीं हुई होती तो यही संगठन था जो अखिल भारत का नित्रतु करता यह संगठन आ गए थे इनी संगठनों का जो वास्तिक परिस्करत रूप जो है वो 1885 में कांगरेश की अस्थापना के साथ अस्थित्त में आया और यही से जो प्रभुद्ध भारतिय वर्ग था एक जूठ हुआ रास्ति हित की मांग उठाई अर्थाथ हम यह कर सकते हैं कि रास्ति आंदुलन की सुरुआत होई रास्ति आंदुलन की सुरुआत हमने देखी 1885 में जो चर्चा की अभी कांगरेश की अस्थापना के साथ और यह जो रहा 1947 का चरण रहा अब इस बीच जो है कुछ समय समय की अंतराल पर नेताओं की जो प्रवर्तियां हैं कार करने के तरीके हैं उनकी विचारधारा है उनमें परिवर्तन देखा गया तो उनकी विचारधारा कार्यपदती के आधार पर यदि हम देखें तो राश्टी आंदुलन को तीन भागों में बाटा जा सकता है जो पहला जो भाग है वहां है उदारवादी युग वहां माना जाता है 1885 से 1905 तक का का काल दूसरा है उगुरवादी युग जो माना जाता है 1905 से 1919 तक का का काल और तीसरा है गांधिवादी युग 1919 से 1947 तक का काल ये तीरों के तीरों जो है इनका अध्यनम करते हैं रास्टी आंदुलन में देखें अब जो हैं हम एक के बाद एक करके सभी पर चर्चा करेंगे बहुत सारी वीडियोज आएंगी एक टोपिक की एक ही रहेगी सबसे पहले हम देखेंगे उदारवादी या मोडरेट फिर्यड की इसमें तीन से चार वीडियो रहेंगी इसमें हम सबसे पहले चर्चा करेंगे संखनाद पर इसका उद्य कैसे रहा फिर हम चर्चा करेंगे उदारवादियों के उद्यस्वे कार्य प्रणाली कैसी थी जैसे कि मैंने चर्चा की कि उद्यस्वे कार्य प्रणाली के आधार पर ही हम रास्टे आंदुलन को तीन भागो में बाढ़ते हैं फिर हम चर्चा करेंगे जो मुख्यकारी गतिवीधिया रही उन पर और हन्त में हम चर्चा करेंगे रास्ट्य आंद्रन में उदारवादियों के मुल्यांकन पर देखिए सबसे पहले हम चर्चा करें संखनाथ पर उदार pizzas के देखें कांग्रेस का गठन माना जाता है 1880 में या कांग्रेस का गठन हुआ 28 दिसंबर 1880 को आगे चल्चा के विशे कर रहेगा ये जो है एक अखिल भारते संस्था थी और इसके गठन की त्यारी ऐसा नहीं है कि तुरंट से हुई एक लंबी प्रकिरिया ही थी छोटे-छोटे संगठन अस्तित्व में आ चुके थे 1838 में लेंड होडर सोसाइटी आई थी जो पहला राजनेदिक संगठन थी उसके बाद देखने को ये मिला कि अनेक संगठन अस्तित्व में आए हाला कि एक अखिल भारतिय अस्तर का संगठन भी लगभग अस्तित्व में आ चुका था जिसको हमने इंडियन एसोसियेशन के नाम से देखा 19. सति के उत्राद से ही राष्टवादी राजनेदिक कार्यकरता एक अखिल भारतिय संगठन के निर्माण के लिए परियासरत थे और इस दिशामें कार्य हो भी रहे थे परंतु इस विचार को मोर्त रूब देने का जुस्त्रे है वो जाता है एक अंग्रेज अधिकारी एवल्यूम को मैंने इससे पहले चर्चा की 1876 में इंडियन एसोसियेशन नामक संगठन अस्तित्य में आ गया था और यही लगबग पहला अखिल भारतिय संगठन था इसने अखिल भारतिय मुद्दो को उठाया भी था जैसे वरनाकुलर पे सेक्ट आम सेक्ट जैसे मुद्दो को इसके लावए इलबट विवाद भी जो है इसी ने उठाया था सोरी उस मुद्य को भी इसी ने उठाय था देकि यही जो संगठन था इंडियन एसोसियेशन ये लगातार जो है आल इंडिया कांफरेंस कर रहा था तो 1883 में जो आल इंडिया कांफरेंस हुआ जिसके अध्यक्स थे आनंद मोहन बोष कलकत्ता में इसमें भारत में प्रबुद्ध भारतियों ने भाग लिया और इसमें एवोहूम भी सामिल हुए अब एवूहूम के मस्तिक्ज में यही एक विचार आया कि एक ऐसी संगठन की आवसकता है आखिल भारतिय अस्तर पर जिससे सभी भारतियों के विचार चन चन कर बिर्टिस सरकार तक पहुँचे इसी को ध्यान में रखते हुए उन्होंने 1884 में इंडियन नेशनल यूनियन की अस्थापना की इस इंडियन नेशनल यूनियन ने 1884 में ये प्रस्ताव रखा कि आगामी वर्ष में 28 दिसंबर 1885 को पूना में एक सम्मेलन होगा जहां हमें निर्धारित करेंगे कि हमको कौन सा संगठन लाना है परंतु पूना में 28 दिसंबर 1885 में जब ये सम्मेलन होना था इस दोरान हैजा फैला हुआ था इस बज़े से ये सम्मेलन बंबई में हुआ गोकुल दास्तेजपाल संस्कृत महाविधाल में इसमें अनेक प्रवुद्ध भारतियों ने भाग लिया जिसमें दादा भाय नोरोजी गोपाल कृष्ण गोखले बदरुदिन तयोब जी फ्रोशामेता जैसी नेता थे इसी सम्मेलन में दादा भाय नोरोजी ने सुझाव दिया कि ये जो इंडियान नेशनल यूनियन है पहुंचेंगे इसकी अस्थापना की समय कुल 72 लोग मुजूद थे जिन में परमुक थे एव रूम जो इसके संस्थाफ़क हैं ये दादा भाय नोरोजी बदरुदिन तयब जी फिरोशामेता पी आनंद चालू रमेश चंद्र दत्त केटी तैलंग गोपाल कृष्ण से भी जाना गया है इंपाटन्ट फेक्ट है कि इसकी अस्थापना के समय सुरेंदरनाथ बनर जी वे आनंद मोहन बोष सामिल नहीं थे क्योंकि इस दोरान आल इंडिया कानफरेंस का कलकत्ता में फिर से आयोजन हो रहा था और इसका आयोजन कराती रही थी इंडियन एसोस जिसके अस्थापना 1876 में इनके द्वारा ही की गई थी कांग्रेश जो सब्द है वह उत्री अमेरिका से लिया हुआ है जिसका आर्थ होता है लोगों का समुग इस मंच के अर्थाद ये जो वास्तियुक रूप में अखिल भारते संगठन था इसके उद्दे से थे पहला उद्दे से था रास्त हित्मे सलग्न वेक्तियों के बीच घनिस्ता वो मित्रता कायम करना नेक्स्ट राजनेतिक कार्यकरम की रूप रेखा त्यार करना वे उन पर संबलित रूप से विचार्युमर्स करना रास्तिये एक्ता का विकास वे सुद्रुडिकरन करना शिक्षित भार्द्यों को एक जुट करना यह निर्णे लिया गया कि इस मंज के ये उत्जेशे हैं इसके अलावा जो यह तो दीर्गकालिक उत्जेशे जो वास्ताओं में इसको पाने हैं इसके अलावा कुछ समय पर जो उत्जेशे रखे जाएंगे इसके लिए साल दर साल एक अधिवेसन बुला जाएगा उसमें क्या होगा कि अगले वर्स के लिए उद्दे से निधर्ट के जाएगे पिछले वर्सों का मुल्यंगन किया जाएगा इसी करम में इसका प्रतम अधिवेसन भी बंबै में हुआ जाने इसके अस्थापना हुई थी 28 दिसंबर 1885 को इस अधिवेशन के अध्यक्स्ता की व्योमेस चंद्र बरनर जी ने इस अधिवेशन में कांग्रेस ने मांग की पहली मांग थी प्रसासन की अधिन सिविल सेवा का भारतिय करण के जाना चाहिए प्रेस को सुतनुता प्राथ होनी चाहिए सेन्ने वयों में कटोती बिटेन से आयात होने वाले सूती वस्त्रों पर जो आयात सुल्क है उसमें कमी की जाए भारतिय नायधिसों को यूरोपियन नागरिकों के मुकदमों की सुनवाई का अधिकार दे जाए ये इलबट बिल से सम्मंदित जुमा ने पीछे भी चर्चा की यहां मांग को दुराया गया भारतियों को भी यूरोपियन्स के समान हत्यार रखने का अधिकार दिया जाए जिसकी मांग 1876 से जो अस्थापित हुई थी इंडियन एसोसेशन उसने जो है 1878 में इसके पारित होती ये मांग की थी कि आम सेक्ट रद्ध होना चाहिए इसके लावा बिटिस मतदाताओं को भी भारतिय समस्याओं से अवगत कराना चाहिए और जिसके लिए जो है इसने क्या किया कि ये जो हमारे प्रबुद्ध बारतिय इंग्लेंड में जाए वहाँ जो है छोटा मोटा संगठन बनाए प्रेज के माध्यम से उन लोगों को अवकत कराए बित्रो आज का जो वीडियो था वो इतना ही था मुझे आसा है कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा आपको अस्क्रीन पर एक प्रस्ण नजर आ रहा होगा वो है कि निमलिखित में से गलत तत्थ की पहचान कीजिए आपका पहला A तत्थ है कांग्रेस के अस्थापना 28 दिसंबर 880 को हुई आपसन B इसकी अस्थापना के समय दादा भाय नोरोजी मौजूद नहीं थे C इस दोरान पूना में आल इंडिया कांफरेंस का आईजन हो रहा था D इसकी अस्थापना के समय कुल 72 लोग मौजूद थे आपके विकल्प है विकल्प है A A वै B विकल्प 2 B वै C विकल्प 3 C वै डी विकल्प 4 उप्यूख सभी सही है कोई गलत नहीं है आप इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं थेंक्स पोर वाचिंग जय हिंद जय भारत महाशक्ति भारत